वेलकम टू मनंग लाशेज अपन डिसकस कर रहे थे क्लास 10 मैटमेटिक्स आई CAC बोड का चप्टर नमबर 25 के बारे में इस वीडियो से पहले अपन अच्छे साइज 25 ए 25 बी के बारे में और रडी डिसकस कर लिया और 25 सी के भी क्योशन 27 तर डिसकस कर लिया उन सारे वीडियो के लिक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिम बोक्स के लिदर मिल जाएंगे पहले आप उनको देखिए और फिर आप इस क्योशन पर आईए आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे 28 से लेके लास्ट क्योशन 38 कम्लेट करेंगे आप चप्र भी कम्लेट हो जाए आपका ठीक है तो देख यह क्योशन 28 में आपको गिवन कंडिशन है कि टू डाइस और रोल यानि टू डाइस आर थ्रू सामेंटली वोट इस दे प्रोडिटी दैट फोर विल इस इवेंट को माले तो हमें फोर विल नौट विल नौट कम एफ आइधर टाइम इस बात की प्रोडिटी क्या है इसको समाना कि फोर नहीं आना चीए ठीक है देखो एक डाइस को आपने थ्रू किया तो टोटल आउटकम कितने अब फोर वाले कंडिशन नहीं आने चाहिए तो फोर कहा कहा आ रहा है यहां पे आ रहा है नहीं फोर विल नौट कम इसकी प्रोडिटी निकान गी है तो यहां पे आ रहा है यहां पे भी आ रहा है यहां पे भी आ रहा है यहां आ रहा है यहां पे आ रहा है यहां पे आ रह कितनी हो जाई है यह देखो नौट कम फॉर आपका कितनी टाइम्स नहीं आना चाहिए तो देखो टोटल है कितने थर्टी सिक्स है नहीं आया फोर वो कितने थर्टी सिक्स में से इल्याउन को आप माइनस करोगे यानि इस थर्टी फाइब आउटकम पे आपका फोर नहीं है इस बात की प्रोबिलिटी कितनी होगी थर्टी सिक्स सेकंड में इवेंट मानते हैं कि फॉर विल्ट कर दूए कि कम अब चलिए इतने लिए लिए तो इस बात की फोर और इस बात की प्रोबिलेटी निकालें तो आपके फिए आउटकम कितने इल्याउन टोटलि कितने आपके थर्टी सिक्स तो इल्याउन बाइट 36 आपकी probability बजाएगी या फिर आप इससे निकालो तो पी योग इक्वल टू इक्वल वन माइनस फोर दहां पे नहीं आया है उस बात की probability कितने 26 अपॉन में 36 तो यह जाएगा 11 भाई 36 तो इससे भी आप इसको कर सकते हो ठीक है ना कि नेक्स देखो 29 एक कार्ड मार्क विद नमबर वन तू से 20 तो यह कार्ड है उस पर आपको नमबर मार्क किये में है कितने मार्क है वन से लेकि 20 तक मार्क किये में है देखिए क्यों से नमबर है आपका 29 तो 1,2,3,4 का तक 20 तक तो सेंपल इस स्वेस में टोटल आउट्टम कितने होगे 20 होगे आगे रेकिए 3,1 सबसे पहले आपको निकालना है आपका नमबर जो ड्रोन कार्ड है वो क्या नमबर आपका प्राइम नमबर अमशी क्या नमबर आपका होना ची तो इस बात की प्र probب всё गइंगे प्राइम नमबर होगे इंप até यह आपके प्राइम नुम्मर होगे इस बात की प्रोबिलेटी कितने हो जाएगी आपके फ्यवर में 1,2,3,4,5,6,7,8 एट अकॉन में टोटल कितने हैं 24 से में डिवाइड दरो तो यह तो आजाएगा कट्टू और यह आजाएगा 5 इस बात की प्रोबिलेटी कितने हो जाएगे तू अकॉन में फ़र सेकिंड में देखो एक इवेंट मान लेता हूं मैं इवेंट आपका डिविजुवल वाई 5 अब दूजवल वाई अब थ्री है ना थ्री है तो इसमें आपके फिवर में आउटकम कितने हैं कौन-कौन से रहेंगे थ्री शिक्स नाइन च्वल फिप्टेन एटेन आपके फिवर में आउटकम कितने हो गए इवने आपके फिवर में आउटकम कितने इस हो गए ठॉटकर तरकेे लुवल से डिवाइडे कराएंगे थ्रीfolg अपन कि मैं इसमीं कौन इसमीप उपके फिवेंट कि कि फोर नाइन थ्री का थीगा होगा फॉर रोगे तुट या पॉट आपको तुटि यह आपके क्यों तुंस्वर हो जाएगा जाएगा नेक्स्ट क्योश्ट अपन चेक करतें थर्टी चेक क्या रणना है शुर्प बता देंगे फड़ा सा इसमें आपको कंप्लीट ही दिया ह है तो तुन्ती नाइन के अंदर टू अपॉन फाइब त्री अपॉन में टैन और यह आपका वन अपॉन फाइब लिया है ठीके ना वन अपॉन फाइब लिया है इसको चेक करते हैं है कि एक फर्फेक्ट स्क्वायर आपका था है है यह इसमें वन तो यह फोर वह घए तो बन अपॉन में फाइब यह पर िसका अनस्पर हो जाये है किसे समझ गया होगी क्योंसर नॉम्मर 30 में देखो एक ओफिस इन डैली आर ओपन फाइब फाइब दे इन दे इन दे मंडे टूजडे वेनेस डे थरस्टे फ्राइब इन पास तिन आपका ओफिस कुलावा है तो इंप्लोई के लिए लग रहे हैं तो आप दाइस को तुरूप कर रहे हैं तो इसको कर लेना और इसको कर लेना छीज़ए ना फ्रस्टका आपका आंसर वन पनफाइब ओगया सेकंड़ का एटका उनतौण को थेस्ट ना कमासूद hello यह आप कर सकते हो क्योंस नमर 31 भी 31 को में थोड़ा बता देता हूं इसको भी 31 को देख लीजिए आप 31 के अंदर एक बोक्स कंटेंद है सम ब्लेक बोल एंड थर्टी वाइड बोल सम ब्लेक बोल तो लेट करके ब्लेक बोल को मान लेता हूं कृति और ब्लेक बोल इतनी हो गई आपके एक समनाव है को और उतनी हो गई वाल इ'll कृतिकर अगे आप विफ़ दोटल कितनी होगा इस बॉक्स के अंदर टोटल की बात करो है नए सेंपल इसपेस की बात करो तो एक्स प्लस थर्टी तो हो गया आपको एक बॉल ड्रोन करना है यदि वो बॉल आपकी ब्लेक बॉल हुई तो उस बात की probability कितनी होगी X upon में X plus 30 होगी यदि आपने एक बॉल ओर ड्रोन की और वो बॉल आपकी क्या होगी वाइट बॉल होगी क्या होगी वाइट बॉल होगी तो इन दोनों की वाइट बॉल और ब्लेक बॉल की probability आप अगले रिक्यूशन में यह रेदी हाँ कि इप देख probability of drawing a black ball इज यानि drawing a black ball ठीक है न किसकी probability drawing a black ball की probability किसकी इकवल है 2 by 5th किसका 2 by 5th of a white ball white ball P of WB P of WB सारी value कुर कर दीजिए तो x upon me x plus 30 equal to 2 upon me 5 into यह x upon me x नहीं है 30 30 upon me x plus 30 यह वाली value इससे cancel out यह वाली value इससे cancel out ठीक है न x की value निकाल नहीं थी आपको ठीक है न यहीं को दिया वाला आपको तो x की value यहां से आदेगी यह इससे cancel out कितना 6 तो x की value कितनी आगी 12 यह से आप निकाले न इसको ठीक है न आप पुरा solve किया वाला है next देखो क्योसर नमबर है 32 अब आप इसको नोडाम कर लिए क्योसर नमबर 32 को देखिए 32 के अंदर 52 कार्स दिये हैं प्रेम कार्ड दिये हैं तो देखिए 32 के अंदर आपको from a pack of 52 कार्स कितने कार्स हैं 52 कार्स और कार्ड भूसर नमबर ओफ आर मल्टिपल ओफ 3 आर रिमूब देखो इसमें से आपको रिमूब करना है मल्टिपल ओफ 3 से तो अपन जानते हैं कि ए कार्ड के अंदर यह तो होते हैं कि यह टोटल कार्ड इतने हैं 52 है तो 52 को 4 भागों में डिवाइड हैं 4 पार्ट में डिवाइड करते हैं तो पहले तो 2 पार्ट में डिवाइड करते हैं तो यह 26 इसको डिवाइड करते हैं यह आपके रेड के ले लो यह आपके बलेक के होगे फिर यहां से 13 कार्ड आपके हैट के होगे अब आपको अगले ने बोल दिया कि 3 का multiple तो 3 के लिएको इसमें card होते हैं कितने Ace होता है फिर 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, J, K, Q, K यही तो होते हैं अब अगले ने बोल दिया कि 3 का multiple 3, 6, 9 3, 6, 9 यह 3 कार्ड आपको रिमू करने है इसमें भी यह रिमू करने है 3, 6, 9 और इसमें भी आपको 3, 6, 9 रिमू करने है इसमें भी रिमू करने है 3, 6, 9 रिमू करने है और इसमें भी 3, 6, 9 आपको रिमू करने है तो total 3, 3, 3, 3, 3 कितना 12 कार्ड रिमू होगे तो इन 52 में से 12 card को मैं remove कर दूँ तो total value कितनी होगी 40 होगी अब simple space के अंदर आपके total card कितने 40 card है सबज़ गया होंगे अब देखो A card is now drawn at the random What is the probability that the card drawn is First मैं आपको probability निकालनी है किसकी P of a face card P of a face card किसकी परोटी निकालनी है Face card की probability निकालनी है तो face card यह रहे तीन सेम यहाँ पे भी होंगे यहाँ पे भी होंगे यहाँ पे भी होंगे तो total face card कितने 12 total card है कितने 40 cancel out कर तो 4 से 3 एकोन में 8 3 एकोन में 10 second देखिए second में and even number of red color 1 एक एक एका कितने एट ठीक है ना तो इवन प्रोवर्टी ओफ इवन नंबर कार्ड इस बात की प्रोवर्टी इट अपॉन में 40 कितना आ गया वन अपॉन में 5 समझ गया होंगे ठीक है तो ऐसे आपको करना है कि उसे नमर में 33 की बात को तो 33 के बोक्स बने ने एक डाइस ऐस दे सिक्स पेस मार्क बाइए गिवन नंबर एस चो एक डाइस तो आपने टोटल आउटम कितने एक डाइस पे 6 और वो मार्क कर दिये अलग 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 नंबर से देखिए इस पे 1, 2, 3, minus 1, minus 2 और यह minus का 3 आपको निकालनी है तो देखो इन सारा नंबर में आपके फिवर में एक पोजीटिव नंबर को निकालनी है एक यह हो गया, एक यह हो गया, एक यह हो गया, 3 आपके फिवर में टोटल कितने है, 6 कैंसल आउट करोगे तो वेल्यू कितनी हो दी, 1 बाइ 2, सेकंड के अंदर आपको निकालनी है, यह फर्स था, ठीक है ना, आपके अंदर ग्रेटर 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 किर् и कि इसकी प्रोब्रेयटी निगाने माइनस त्री से बड़ी वेलो यह भी बड़ी है यह बड़ी है और यह तिनु बड़ी प् monuments वा धान양 जाई यह सिक्स पर थाइड में यह वो में इस छाइड में में ओंटियर है कि यह स्मॉरेस्ट इंडीजर यानि सबसे छोटा इंडीजर कौन से आपका यह है तो आपके फ्योर में आउट दों कितने वन टोटल कितने शिक्स ताकि आपकी प्रोपलेटी कितने हो गई वन अपकोन में शिक्स यह था को क्योशन नंबर 33 अब आप वीडियो को फोल्च करे आपकी इसको नोडाओं कीजिए तरते इसके नेक्स क्योशन क्योशन नंबर 34 पर देखिए क्योशन नंबर है आपका 34 34 में आपको गिवन एक बेग कंटेन 5 रेड वाइड वोल एक बेग के अंदर 5 वाइड वोल 6 रेड वोल and 9 ग्रीन बोल यह टोटल बोल कितनी होगी? 90 होगी तो सबसे पहले आपको प्रोबिलिटी निकालनी है किसकी? एक ग्रीन बोल की एक ग्रीन बोल ग्रीन बोल कितनी है? 9 तो आपने जो ड्रोन करोगे वो 9 बोल यह इसे आई तापके फिरोर में और्टम कितने? 9 टोटल कितने? 20 तो 9 अपन में 20 सेकेड देखिए सेकेड में आपको निकालनी है एक वाइड बोल और एक रेड बोल एक वाइड बोल और एक वाइड बोल या ए रेड बोल रेड बोल तो देखो वाइड बोल कितने आपकी? 5 है रेड बोल कितने आपकी? 6 हैं तो टोटल कितने फिरोर में? 5 प्लस 6 इतना? 11 11 अपन में 20 या किसकी प्रोबड़ी होगी? फिर मैं थाड की बात करोँ तो किसकी प्रोबड़ी निकालने हैं आपको? देखो ना इदर एक ग्रीन बोल नोर ए वाइड बोल ए वाइड बोल तो देखो ना तो ग्रीन बोल ना तो ग्रीन बोल और ना ही आपकी वाइड बोल तो ये भी नहीं है और ये भी नहीं है तो यह होगी तो यह होगी तो आपके फिर में कितने 6 टोटल कितने तूंटिक एंसल आउट रोगे 2 से तो यह 3 अपन में यह आपकी इस क्योशन का अंसर हो जाएगा नेक्स्ट आपका क्योशन नंबर 35 की बारे में बात करूं तो 35 देख लिजिए क्योशन नंबर आपका 35 35 में गिवन आपको एक गेम ऑप नंबर हैस कार्ड मार्क विट 11 12 13 कहां तक 40 तक कि एक कार्ड इस ड्रॉन एडर रेंडम एक कार्ड यहां से ड्रॉन करना है देखो प्रोटल सेंपर इस वेशन में कितने होगी 30 होगी 11 से लेकि 40 तक कितने कार्ड है 30 कार्ड है प्रोटल फिर आपको निकालने हैं कि find the property that the number on card drawn is यानि आपने जो card drawn किया है उस पे क्या number होगा उस बात की प्रोबरटी निकालने है तो सबसे पहले जो event है उसका मैं ये event को e माल लेता हूँ और ये event में क्या का a perfect स्क्वाइर यानि आपका क्या है कि आपने जो card roll किया है तो लिक ना पुरा कि drone card ए perfect square तो इस event के अंदर value कौन कौन से आएगी देखो perfect square कौन कौन से होंगे 16, 25, 35 यह हो गए यह value होगी अब event की value यह हो गई तो आपके फ्योर में outcome कितने होगे total 3 हो गई total है कितने 30 है cancel out करोगे तो कितनी होगी one upon ten यह आपकी क्या जाएगी इसकी probability यह जाएगी इसी तरह में second की बात करूं तो second में आपका event क्या है event में यह बोल दिया आपको कि डिविजिवल वाई 7 एक card is drawn डिविजिवल वाई अगरे तो शेवन से डिविजियल नमर कौन से से डिविजियल नमर 14 इनीक के वेल्युप यह लेज़ा आपको तो 14 के बाद में 21 टॉंटीवन के बार में टॉंटीएट टॉंटीएट के बार में 35 यह आजाएंगे पूरी वेल्युप तो इस बात की भी प्रवबिल्टी लिका लो तो कितना फेवर में कितने फोर टोटल कितने आपके थर्टी तो टू अपॉन में 15 यह आपके इस क्योंसर आजाएगा तो कि देखिए थर्टी शिक्स के बार में बात करते हैं थर्टी शिक्स के अंदर एगले नहीं बोल दिया आपको कि 16 कार्ड और लेवल एज टोटल कार्ड कितने हैं 16 तो सेंपल इसमें टोटल वेल्यू कितने होगी 16 है कौन से ए बी सी डी से लेके कहां तक ओ-ए-उ-प, यह सारे कार्ड है यह पूट इन ए बोक्स, बोक्स में रखना है, एड़ शवर्ड, एक बोई आज्स तू ड्रोव एक कार्ड फ्रूम दवॉक्स, वोट इस देज़् आं यह एक बोई, वो क्या गल रहे हैं व्ह बोगस से कार्ड जालते है आपको विरे मेक्ट दाती है कि जो कार्ड है वो क्या है तो उस बाद की प्राइटी क्या होगी की ड्रॉन कार्ड इसे वोवल या conserv ॉवफ व hugely अरण आपका वो क्या होगा दो लкогоण लिढणनार की ड्रॉन कार्ड इस वोब तो इस बात की फ्योर में आउटपुट क्या क्या हो सकते हैं A से लेकि P तक कौन कौन से आउटपुट होंगे A होगा E होगा I होगा और O होगा यह चार तो होंगे यह 4 कार्ड आपके फ्योर में है तो इस बात की प्रोप्लिटी किती है कि 4 अपॉन में टोटल कार्ड कितने है 16 इक्वल टू बन अपॉन में 4 यह उजाएंगे ठीक है यह इसका अंसर सेकेंट की बात करूं तो सेकेंट में यह कर दिया आपको एक कॉंसोनेंट तो डारिक निकाल देता हूं प्योक इक्वल टू देखो 4 तो वोल होगे और वोल के रलावाद तो नंबर बच्चे वो कौन से कॉंसोनेंट तो कॉंसोनेंट कार्ड कितने रिमेनिंग रह जाएंगे 16 में से इन 4 को माइनस करोगे तो कितने 12 तो 12 अपॉन में 16 चैंसल आउट गरो 4 से तो 3 by 4 या फिर 1 में से डारिक माइनस कर दो 1 by 4 आपको आपको आश्रा जाए तो फिर में बात करों थैड की थैड में देखो थैड में यह बोल जाए कि नन ओफ दे लेटर ओफ वड मीडियन यानि मीडियन वाले मीडियन देखो यह तह मीडिन एंप यह नंबर है इन सभी नंबर को आपको रिमू करना है तो रिमू कर दो तो कितने नंबर यह टोटल 6 नंबर है टोटल है कितने 16 है तो 16 में से 6 को माइनस करूंगा तो टोटल कितना 10 आपके फ्योर के अंदर 10 नंबर आगे तो इस बात की प्रॉब्लेटी कितनी 10 टोटल है कितने आपके 16 कितना आ गया फाइव पॉन में एट तो से कैंसल आप करतो फाइव पॉन में एट यह लिए आपका क्योंस नंबर 36 2015 में आएव किसना इपॉर्डेट किसना देख लेना 2017 में इससे पहले वादा 35 2016 में आएव है 34 किसन 2015 में आएव है और 33 किसन आपका 2014 में आएव है 32 आपका 2011 में आएव है ठीक है यह और 31 भी आएव है 29 भी आएव किसन नेक्स किसन देखू क्योंस नंबर है 37 नोडाओं कीजिए और मेरप कर देता हूं कि देखिए क्योंस नंबर आपका 37 33 आप बोक्स कुने विसर इसतर्टें नंबर ओफ परिबू याणिन नंबर ओफ वह कितनी है कि अंद नंबर ओफ cells कितनी आपकी 30 पर सेँड आफ इस नंबरD ऑफची आपकी रिमेनिंब आपकी कुन से रहेगी सी तो 90 पिम एंद्रेटी परेज्ट से आप माइनस करोगे तो सी इन परेज और यह टो पूतल किया आपका अन्ट्रेट परेज़ गया है यह सेंपल इस्पेस के इंदर वेली होगी ठीक है ए बोल इस ड्रॉण वोक्स एड रेंडमी फाइंड प्रोबिटी डायर देन बोल ड्रॉण इज तो से पहले है आपको कौन सी बोल सी ड्रॉण करनी है मार्क ओन देश सी तो सी वाली बोल कितनी है नंबरों कितनी आपकी तैन परसेंट है इस बात की में प्रोबिटी दिखा लूँ सी की तो कितनी आएगी जिरो पॉइंट वर्न या फिर परसेंटेज अठा दो नीचे कितना हन्डेड या फिर आप ऐसे भी कर सकते हूं 10% अपन में 100% टोटल फ्योवर आपके व्योवर में 10% है टोटल कितने अंडेज परसेंट है तो परसेंटेज कैंसल आउट जीरो से 0 कैंसल वेली कितनी वान पन में ना जाएगा फिर सेकेंड की बात करो हूं तो आपके फ्योवर में देखो ए या भी तो नंबर नमबर ऑफ बी कितने परसेंट आपके 30 परसेंट तोटल कितने हो गए नमबर ऑफ ए प्लस नमबर ऑफ बी टोटल कितने हो गया आपका 90 परसेंट आपको टोटल कितने है अपका 90 परसेंट तोटल कितने हो गया तो इस बात कि परसेंटेज गया आपको दे दिया नाइधर भी नौर से नौर से तो किसका नाइधर भी और नौर से एक ही निकाल नहीं है तो एक ही निकाल लूँ तो पियोग एक वल्ड तो आपके फिवर में कितने है 60% है तो निचे कितना 100 यह cancel out 6 upon me 10 इसको भी cancel out करो तो 3 upon me 5 यह आपके इस question का answer हो जाएगा ठीक है समझ की होंगे चलते हैं इसके next question question number आपका क्योंस नमरत 38 आप देखिए 38 को भी एक बोक्स कंटेने सटेन नमरों बोल एक बोक्स में कितनी बोल है सटेन नमरों बोल है और इसी को मैं माल लेता हूं ठीक है लेट नमरों बोल इन बोक्स वो कितनी है एक सिले ले लेता हूं समझ बोल लीज मार्क या कुछ बोल आ दे बोक्स को प्रॉप्स छले में लेता हूं फिर पी-ओ, बी-बोल की वो कितनी है, one by four If there are 40 बोल in the box बोक्स के अंदर कितनी है 40 बोल in the box which are mark C यानि जो number of ball है आपकी C, वो कितनी है 40 बोल है कितनी है, 40 बोल है Find the number of ball in the box ठीक है, कि आपको बोक्स के अंदर total निकालना है तो देखो जान से, C बोल आग की कितनी है, 40 है, तो इस बात की probability निकालों, तो 40 अपोन में X होगी, क्योंकि आपके फ्योर में C बोल कितनी है, 40 है, टोटल बोक्स के अंदर कितनी है, X है, अब अपन जानते हैं कि इन तीनों की probability का सम कितना, 1, तो P of A, P of B, प्लस P of C, इन तीनों का सम 1 होता है, जानते हैं की probability का सम कितना, 1, क्योंकि तीनों ही तो बोक्स के अंदर है, ये A, B, C, ये 100 परसेंट होगी, फिर उनके फ्योर में जितना आएगा, तभी तो आपका वो value निकलेगी, percentage की value निकलेगी, या फिर फ्रंक्सन के अंदर value निकलेगी, P of A की value कितनी है, 1 upon 3, P of B की value कितनी है, 1 upon 4, प्लस P of C की value कितनी है, 40 upon में X, equal to 1, इन दोनों को calculate करों, तो आपका LCM कितना 12, तो ये 4 प्लस 3 आ जाएगा, और प्लस में 40 upon में X, equal to 1 आ जाएगा, ये value कितनी, 7 upon में 12, प्लस 40 upon में X, equal to 1, ये value इदर आएगी, तो 40 upon में X, equal to 1, minus 7 upon में 12, या जाएगा, इन दोनों का LCM कितना 12, तो ये 12 minus 7, ये किस की value होगी, 40 upon X की value होगी, तो 40 upon X, equal to 5 upon में 12, ये value आ जाएगी, रेसिप्रोकल कर दिजे, तो इसका reciprocal करों, तो X upon में 40, equal to, इसका भी reciprocal कर दो, तो 5, 12 upon में 40, कि ट्वल अपॉन में 5 यह 40 इदर आएगा तो एक्स इक्वाल टू 12 इंटू 40 अपॉन में 5 5 से कैंसल होगा कितना एक्स इक्वाल टू 12 को में 8 से मैल्टिप्लाई गरूंगा तो वेल्यू कितनी 96 उस बोक्स में टोटल बोल कितनी थी 96 बोलती ठीक है ना यह आपका क्योसर नम में 5 इस अपना दूसरा चेप्टर मैटीक्स इसके बारे में भूपन ईसको भी आपको अटो दो दिन में फिर कोई भी प्रॉब्लम किसी भी प्रॉब्लम में ब्लापको नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप कमेंट्स करना है आपकी सूलिशन किया जाएग जो रीवेलेएं न आपको complete करा हूं था बट उसके लिए भी आप उजह कमेंट्स जरूर करना ठीक है ना फिर तभी आपका वो चेप्टर अप्लोड किया जाएगा तो यह आपका चेप्टर कम्प्लीट है और नेक्स चेप्टर अपर नेक्स वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे आज के लिए इतना ही थैंक्यू सो मच